हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है आपका अपने YouTube channel point educator में। और आज हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं हिंदी के जो HTET में आज तक क्वेश्चन आए हैं पाँच सालों के हम पीवाईक्यू क्वेश्चन करेंगे। और सभी ये सीरीज ज़रूर देखना, क्योंकि जो क्वेश्चन नए कंसेप्ट से आते हैं, नए टॉपिक से उठते हैं, उन टॉपिक को भी मैं डिटेल से आपको आपको समझाऊंगी। और साथ में कुछ क्वेश्चन हैं उनको हम अगर इजी हैं तो जल्दी जल्दी करेंगे, और अगर समझाने जैसा है तो उसको समझाते हुए मैं क्वेश्चन करवाऊंगी। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं पीआरटी लेवल पे 2020 में जो पेपर आया था उसके 15 क्वेश्चन करेंगे। पहला क्वेश्चन है, चौथा पांचवा कैसे विशेषण हैं? अब इसमें चौथा पांचवा ये हैं क्रमवाचक विशेषण, क्योंकि ये क्रम बता रहे हैं ना, कौन सा क्रम है, सीरीज जिसको कहते हैं, चौथा पांचवा। तो अब आप सोचोगे कि ये विशेषण के भेद कहाँ से आ गए। हमने अब तक पढ़ा है कि विशेषण के चार भेद होते हैं, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण, यही पढ़े हैं। और ये कहाँ से आ गए? तो अब जो संख्यावाचक होता है ना हमारा, उसके भी दो भेद होते हैं, कौन कौन से? निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक। साथ साथ लिख लेना आप ये। जो निश्चित संख्यावाचक विशेषण है उसके पांच भेद होते हैं। सबसे पहला होता है गणनावाचक। गणनावाचक क्या होता है? जिस विशेषण से पदार्थों की केवल गिनती का बोध हो, यानी एक दो तीन चार इस तरह से गिनती लिखी हो, वो होता है गणनावाचक विशेषण। ठीक है, दूसरा हमारा है क्रमवाचक। क्रमवाचक जिस विशेषण से पदार्थों के क्रम का बोध हो उसे क्रमवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, सौवां, हजारवां, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट है आवृत्तिवाचक। तो आवृत्तिवाचक क्या होगा कि जिस विशेषण से किसी वस्तु की तहों या संख्या के गुणन का बोध हो। जैसे नदी में दुगना पानी चल रहा है, तो जो दुगना है ये शब्द क्या है? आवृत्तिवाचक है। एक हरा, दुगना, दस गुणा, सौ गुणा, ये सभी इसके हो जाएंगे। फिर है हमारा समुदायवाचक। समुदायवाचक क्या होगा? जिस विशेषण शब्द से पदार्थों का संख्या में समूह का बोध हो। समूह यानी दोनों, दोनों बिल्लियां बैठी थी, ठीक है, चारों लड़के जा रहे थे, आठों यानी आठ का समूह, चार का समूह, दो का समूह, तो समुदाय जो बन जाए वो होते हैं हमारे समुदायवाचक।
नेक्स्ट है प्रत्येक बोधक। अब प्रत्येक बोधक क्या होता है? जैसे प्रत्येक शब्द जुड़ जाए या हर शब्द जुड़ जाए, जैसे कहते हैं ना कि क्लास में हर छात्र को दो दो टॉफी मिली, तो हर छात्र को मिले ना, तो हर छात्र क्या है यहाँ पे प्रत्येक बोधक है कि सभी को मिली है, इक्वल चीज़ मिली है। तो जो विशेषण शब्द बहुत व्यक्तियों या वस्तुओं में प्रत्येक का बोध कराए उसे क्या कहते हैं? प्रत्येक बोधक विशेषण कहते हैं। इस तरह से ये हमारे किसके भेद हुए? ये हुए निश्चित संख्यावाचक विशेषण के पांच भेद होते हैं। और उम्मीद है समझ आ गया होगा अब तो। तो इसमें आवृत्ति सूचक समझ आया, समुदाय बोधक आया और परिमाणवाचक। परिमाणवाचक क्या होता है? जो हमारे होते हैं ना मात्रा या नाप तोल बताए, उसको परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा, किस शब्द में इन प्रत्यय का प्रयोग सही नहीं हुआ है? अब जो इन प्रत्यय है किसमें नहीं लगा है? अब देखो इसमें कुंजड़िन, नागिन, नाइन और ईसाइन। तो कुंजड़ प्लस इन कुंजड़िन, नाग प्लस इन नागिन, नाइन में क्या है ये नाई प्लस न, न प्रत्यय है, इसलिए इन प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है। ईसाइन, ईसा प्लस इन, तो इसमें थर्ड ऑप्शन हमारा राइट रहेगा। नेक्स्ट है, कौन सा इंद्रधनुष का पर्याय नहीं है? अब इंद्रधनुष का पर्याय इसमें देखो, अगर आपको नहीं आता तो भी मिला सकते हैं। इंद्रधनुष का बनता है आसमान में, ऐसे बनता है ये, ठीक है, धनुष की तरह बनता है। तो सूर चाप, सूर्य यानी देवता, देवताओं की चाप, इंद्रधनुष का हो गया। सप्तवर्ण, सात वर्ण होते हैं, ये भी इसका हो गया। धन को दंड, कोदंड क्या होता है? धनुष का ही पर्यायवाची होता है। घन यानी बादलों में, तो बादलों में कोदंड बनना, धनुष बनना, इंद्रधनुष। तो ये तीन तो हमारे इसके क्या हो गए, पर्यायवाची हो गए। अमरेश्वर इसका पर्यायवाची नहीं है। अमरेश्वर क्या हो गया? अमर है जो ईश्वर, यानी देवता के लिए इसका, देवता का पर्यायवाची हो गया ये। नेक्स्ट है, शुद्ध वाक्य चुनिए। मैं मेरे घर जाऊंगा, तुम तुम्हारा काम करो, हम हमारे धर्म का पालन करना चाहिए। तो अब देखो, मैंने इस तरह के वाक्य करवाए भी हैं शुद्ध कर से शुद्ध बनाने में। मैं मेरे नहीं, मैं अपने घर जाऊंगा, ठीक है। तुम तुम्हारा नहीं, तुम अपना काम करो। तुम्हारा की जगह क्या आएगा? अपना। मेरे की जगह अपने। हम हमारे धर्म का पालन करना चाहिए, हमें अपने धर्म का पालन करना चाहिए। तो ये तीनों गलत हो गए, तो शुद्ध वाक्य कौन सा रह गया? यह वाकई एक गंभीर समस्या है। तो ऑप्शन फोर हमारा राइट रहेगा।
समझ आ रहा है आपको? नेक्स्ट देखो, किस विकल्प में नित्य बहुवचनांत शब्द नहीं है? हमेशा नित्य यानी हमेशा बहुवचन जो नहीं होता, ठीक है। तो आंसू, आप इनको कैसे करेंगे? कोई वाक्य बना के देख लो। हम जो बोलचाल में यूज करते हैं तो आंसू क्या है? आंसू गिर गए, आंसू आ गए, तो ये क्या है? बहुवचन हो गया। और अक्षत क्या होते हैं? चावल को बोलते हैं जो पूजा में यूज करते हैं, तो अक्षत अर्पित किए गए, ठीक है। और दर्शन किए, भगवान के दर्शन किए, दर्शन हुए, तो ये सभी क्या है? बहुवचन में यूज होते हैं। और व्याख्याता है, ये बहुवचन नहीं है। नेक्स्ट है, विलोम की दृष्टि से असंगत चुनिए। अब विलोम शब्द बताने हैं। निषिद्ध, निषिद्ध विहित। निषिद्ध क्या होता है कि वही रोकना किसी को, निषेध, निषेध से बना है निषिद्ध, रोकना टोकना, ठीक है। और विहित क्या हो गया? शामिल करना, तो ये तो सही है। निर्भीक शूरवीर, अब निर्भीक बिना डर के, जो डरता नहीं, और शूरवीर भी वही होता है, तो ये इसका विलोम नहीं है, इसलिए ऑप्शन टू हमारा राइट आंसर होगा। फिर पदारूढ़ होता है पद पर आगे बढ़ना, पदच्युत होता है पद से हटाना, तो ये इसका विलोम हो गया, ठीक है। प्रवृत्ति और निवृत्ति ये भी सही है। नेक्स्ट है संबंध सूचक सर्वनाम पद छांटिए। अब संबंध सूचक पूछा है तो संबंध सूचक कौन से होते हैं? जिसमें जो, सो, जितना, उतना, ये सब आते हैं, वो क्या होते हैं? संबंध सूचक। तो ये जो है हमारा, ये क्या आ जाएगा? संबंध सूचक सर्वनाम। कुछ क्या है? कुछ अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कुछ, ठीक है। और कितना और कैसा, कितना और कैसा क्वेश्चन है, तो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट है आंजनेय शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय। अब जो ये आंजनेय शब्द है ना, ये अंजनी से बना है, अंजनी प्लस अंजनी। अंजनी किसकी माँ थी? बजरंग बली की, हनुमान जी की। तो अंजनी और प्लस में ए है, आंजनेय, ठीक है। तो ए, ए है, ये इसका आ जाएगा प्रत्यय। और ये किस टाइप का प्रत्यय है अगर पेपर में आ जाए तो इसका नाम क्या कहेंगे? अपत्यवाचक। क्या कहेंगे? अपत्यवाचक, यानी जो संतान का सूचक हो उसको कहते हैं अपत्यवाचक, वाचक आएगा, ठीक है। अपत्यवाचक संतान सूचक तद्धित प्रत्यय होते हैं ये। अंजनी का बेटा आंजनेय, ऐसे ही पांडु से बन गया पांडव, कुंती से बन गया कौन्तेय, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं? अपत्यवाचक तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं।
फिर है भाववाचक संज्ञा पद। अब इसमें भाववाचक संज्ञा पद कौन सा है? बचपन। ठीक है, भाववाचक बतानी थी संज्ञा तो बचपन ही दिख रही है इसमें, सभी को दिख रही है, बच्चा से बन गया बचपन। राम ने किसान की जमीन हथिया ली, रेखांकित शब्द में प्रयुक्त क्रिया चुनिए। हथिया ली, अब हथियाना क्या होता है? हाथ से बन गया हथियाना, तो ये हो गया हमारा नाम धातु क्रिया। ठीक है, हथियाना क्या हो गया? नाम धातु क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है? जैसे छात्रों को अध्यापिका पढ़ाती है, तो पढ़ाती है, पढ़ने के लिए प्रेरित करती है, तो प्रेरणार्थक होती प्रेरित करना किसी काम को करने के लिए। ठीक है, फिर संयुक्त क्रिया क्या होती है? दो क्रियाओं का या दो से अधिक, दो क्रिया साथ होना। जैसे पढ़ना चाहता हूँ, तो पढ़ना और चाहना दोनों साथ यूज हो रही हैं, तो ये संयुक्त क्रिया हो गई। अकर्मक क्रिया पता है आपको, ठीक है, जिसमें कर्म का यूज नहीं होता, प्रयोग नहीं होता। तो ये सभी क्या हो गई हमारी क्रिया, प्रयोग के आधार पर क्रिया। फिर अनुपम शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा है? अनुपम में अन उपसर्ग जुड़ा है, ए के नीचे हलंत आएगा, न आधा है, ठीक है, अन प्लस उपम, अनुपम। नेक्स्ट है अभ्युदय शब्द में संधि का प्रकार बताइए। अभ्युदय, अभ्युदय में क्या जुड़ा है? अभि प्लस उदय, अभि प्लस क्या हो गया हमारा? उदय। ठीक है, और इसमें कौन सी संधि हो गई? यण संधि हो गई, यह बन गया ना अभ्युदय, अभि प्लस उदय, यण संधि। और वृद्धि संधि क्या होती है? वृद्धि संधि में जैसे ए आ, पहले वाक्य में ए आ हो और प्लस में आ, क्या आता है? ए आई ओ औ, ठीक है, ए आई ओ औ आ जाए, ओ औ आ जाए, तो ए आई और ए आ मिलके तो क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा, और ओ औ और ए आ मिलके औ बन जाएगा। ये होती है हमारी वृद्धि संधि। और व्यंजन संधि पता है आपको, दो व्यंजन मिल जाएं आपस में या फिर एक स्वर एक व्यंजन मिल जाएं। और यण संधि बता दी मैंने। गुण संधि क्या होती है? जिसमें ए आ, ए आ प्लस में, ये यहाँ प्लस नहीं आएगा, एक मिनट, ए आ में ई बड़ी ई, ऊ बड़ा ऊ और री मिल जाए, तो ई ई के मिलने से तो बन जाएगा ए, और उ के मिलने से बन जाएगा ओ, और री के मिलने से बन जाएगा अर। ठीक है, तो ये हमारी कौन सी होती है? गुण संधि होती है। नेक्स्ट है विशेषण पद। विशेषण पद चुनिए। अब इसमें विशेषण कौन सा है? तो इस तरह के वाक्य में भी आप क्या करें, पहले वाक्य बनाकर देख लें। अगर वाक्य में संज्ञा शब्द से पहले जुड़कर किसी की विशेषता बता रहा है तो विशेषण हो जाएगा। जैसे गुणशाली है तो गुणशाली विशेषण हो गया। ऐश्वर्य, इसको देखो, ऐश्वर्य का कोई वाक्य बनाओ, क्या ये किसी की विशेषता बता रहा है? या तो ऐश्वर्यशाली हो, ऐश्वर्यवान हो, ठीक है। कंठोष्ठ तो ये स्थान हो गया। उन्नति, उन्नति के भी किसी की विशेषता नहीं बता रहा, तो विशेषण क्या है यहाँ पे? गुणशाली, वह गुणशाली व्यक्ति है। अपादान कारक युक्त वाक्य चुनिए। अब अपादान कारक कौन सा होता है? जिसमें अलग होने का भाव हो। अब ये जो सेंटेंस है ना, बच्चे बंदर से डरते हैं, मैं उसे अपने हाथों सजा दूंगा, महिला आंखों से अंधी है, वह सब ओर से सैनिकों द्वारा घेर लिया गया था। अब इसमें से कौन सा भी ऐसा नहीं है जिसमें अलग होने का भाव हो, नहीं है ना। अब मैं आपको बताती हूँ कि अपादान कारक की एक और पहचान भी है। संस्कृत में हम पढ़ते हैं बी धातु, यानी डर, डरना, भयभीत होना, जहाँ पर आ जाए वहाँ पर अपादान कारक होता है। तो पहला ही ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। बंदर से डरते हैं तो ये अपादान कारक हो गया, ठीक है। दूसरा रक्ष धातु, रक्षा करना जहाँ जाएगा वहाँ भी अपादान कारक होता है। लिख लेना ये सब। और इसके आगे जैसे होता है हमारा लजाना, लज्जाशील, ठीक है। सीखना, अध्यापक से सीखता है या माँ से सिलाई सीखती है, तो ये भी क्या है हमारी अपादान कारक है। किसी से कुछ सीखना। तुलना होना, वह श्याम से अच्छा है, बड़ा है, तो यहाँ भी क्या है, अपादान कारक होता है। घृणा, ईर्ष्या, इन सब में क्या होता है, अपादान कारक। नेक्स्ट देखो, स्नान वनान पद में कौन सा समास है? स्नान वनान पद में कौन सा समास है? अब ये देखो बीच में हाइफन आ गया ये, तो ये होता है वहाँ कौन सा आता है, द्वंद्व समास होता है हमारा, ठीक है। तो द्वंद्व समास हो गया। अव्ययी भाव समास कहाँ होता है? जहाँ पे अव्यय या प्रत्यय हो, तत्पुरुष जिसमें दोनों पद प्रधान हो, और कर्मधारय जिसमें ये कहा जाए कि भाई ईश्वर के समान है जो, ठीक है। और एक और बात बताती हूँ मैं, अपादान कारक को लेकर ऊपर वाला जो क्वेश्चन था, इसमें एक और बात बताती हूँ। अपादान कारक कहाँ होता है? अपादान कारक होता है कहाँ से और किस से अगर जोड़कर प्रश्न बनाएं और उसका उत्तर उसमें मिल रहा हो। यहाँ जैसे बच्चे बंदर से डरते हैं, किस से डरते हैं? बंदर से डरते हैं। और कहाँ से? हिमालय से गंगा निकलती है। तो गंगा कहाँ से निकलती है? हिमालय से। तो ये इस तरह के वर्ड हैं, कहाँ से और किस से, तो ये लगाने से अगर उत्तर मिल रहा है तो वहाँ अपादान कारक होता है। क्लियर हुआ? उम्मीद है ये 15 क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे और कभी गलत नहीं होंगे। और ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगी, क्योंकि इसमें जो ये मैंने कारक के विशेषण के भेद दिए हैं ये आपको कहीं बुक में नहीं मिलेंगे, इसको दोहरा लेना।